अगर आपने अपने मोबाइल में कभी फालतु की वेबसाइट को ओपेन किया हुआ होगा तो आपने देखा होगा कि आपको अपके मोबाइल में बहुत सारी नोटिफिकेसन रिसीब होने लगती है जो की मतलब age restricted notification receive होने लगती है तो क्या आपको मालूम है कि आप इस notification को कैसे बंद कर सकते हैं अगर आपको नहीं मालूम है तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे इन सारे notification से छुटकारा पा सकते हैं बहुत ही आसानी से तो इन सारे notification को कैसे बंद करते हैं यह जानने के लिए आप वीडियो को पूरान तक देखते रहें चलिए शुरू करते है बहुत ज़्यादा चांस है कि आपको जो notification मिल रहे होंगे वो Google Chrome Browser से मिल रहे होंगे तो ऐसे मैं आपको Google Chrome Browser में जाकर notification को उस website की notification को बंद करना होगा उसके लिए आपको क्या करना है आप अपने Google Chrome Browser को open कर लेंगे open करेंगे आपको यहाँ पर यह three dot का option दिखाए देरा इस पर आपको click करना है और यहाँ पर आपको setting में चले जाना है setting में जाएंगे scroll down कीजे आपको यहाँ पर यह notification का option दिखाए देरा इस पर आपको click करना है click करेंगे अब आप scroll down कीजे ठीक है आपको यहाँ पर यह देखिए एक option दिखाए देगा sites ठीक है यहाँ पर आपने जो जो भी website अपने Google Chrome Browser से open किया हुआ होगा वो सारी website आपको यहाँ पर दिखाए देगी अगर आपको किसी एक particular website का notification बंद करना है तो आप उस पर click कीजे और यहाँ पर आपको यह जो show notification का option दिखाए दे रहा है इसको आप normally यहाँ से बंद कर देंगे लेकिन अगर आपको नहीं मालूम है कि आपको किस website के तरफ पर notification आ रहा है फालतू की notification आ रही है आपको इसी को बंद कर देना है ठीक है तो done आपने बहुत ही आसानी से अपने Google Chrome ब्राउजर से आने वाले सभी website की notification को permanently बंद कर दिया है तो फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, सेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते नेक्श वीडियो में तब तक के लिए बाबाए जय हिंद